हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Genius Youg में। तो फ्रेंड्स, जो कि राजस्थान में हाई कोर्ट में LDC की भर्ती जो कि सत्रह सौ पचास पदों के लिए आई हुई है, उसमें हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहिए। और फ्रेंड्स, आपने अभी तक हमारे YouTube channel Genius Youg को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर ओके कर दे, पास में बेल आइकन भी क्लिक कर दे, जिससे कि हमारा जो भी न्यू वीडियो होगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकेगा। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसके बारे में जो बेसिक जानकारी है। तो देखिए, इसमें जो कि आपके अप्लाई डेट है जो कि आपके एक अक्टूबर से एक नवंबर तक इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसमें जो कोई एज लिमिट है वो मैं आपको बता दूं, अठारह वर्ष से चालीस वर्ष वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूं तो इसकी एप्लीकेशन फ़ीस है जो कि ओबीसी जनरल वालों की सौ रुपये और बाकी कैटेगरी वाली के लिए पच्चीस रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। और फ्रेंड्स, आप इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं और अप्लाई करने की वेबसाइट कौन सी है वो हम इस वीडियो में देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहिए। तो फ्रेंड्स, आ जाना है आपको इस वेबसाइट पर, देख सकते हैं यहाँ पर ये वेबसाइट है और इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ से आप सीधे ही इस वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी रजिस्टर्ड का ऑप्शन है और एक न्यू यूज़र का ऑप्शन आ रहा है। तो देखिए, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन पर now okay कर देना है। तो देखिए, आप रजिस्ट्रेशन पर ओके करेंगे तो आपके सामने पूरा रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, आपको application name, father's name, mother's name, gender, date of birth, mobile number, उसको आपको वेरीफाई करना होगा, ईमेल एड्रेस लगाना है, बाद में आपके यूज़र नेम जो आप क्या यूज़र नेम चाहते हैं वो लगाना है। यहाँ पर आपको पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड डालना है। यहाँ पर आपको ये कैप्चा डालना है, या आगे रजिस्ट्रेशन पर ओके कर देना। तो फ्रेंड्स, मैं ये फिलअप करके आगे की प्रोसेस बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने पूरी डिटेल यहाँ पर फिलअप कर दी है। नाम है, फादर्स नेम है, मदर्स नेम है, जेंडर है, डेट ऑफ बर्थ डाल दिए। अब देखिए, मोबाइल नंबर आपको डालने के बाद यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करना होगा। वेरीफाई करते ही आपके मोबाइल पर एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा। वो ओ टी पी डालने पर आपका नंबर वेरीफाई होंगे। यहाँ पर आपको ईमेल I D लगानी है। यहाँ पर आपने जो कि यूज़र नेम डालना है अपनी I D के लिए, यहाँ पर पासवर्ड डालना है, यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड डालना है, यहाँ पर कैप्चा दिया हुआ है वहाँ डालकर यहाँ पर आपको रजिस्टर पर ओके कर देना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर रजिस्टर ओके कर रहा हूँ। तो देखिए, ये अगला पेज खुल गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ऑप्शन आ registration successfully, enrolment pending, देख payment pending, from not downloaded. तो देखिए, यहाँ पर हम फिल फॉर्म पर ओके करेंगे। तो देखिए, फिल फॉर्म पर ओके करेंगे तो यहाँ पर जो हमने पहले भर दिया है वो यहाँ पर आ गए हैं और जो बाकी रह गए हैं वो हम यहाँ पर भर देते हैं। देखिए, बोनाफाइड रेजिडेंट ऑफ हम राजस्थान के हैं या और अदर स्टेट के हैं तो यहाँ पर अदर स्टेट भर सकते हैं। देखिए, होम डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट मांग रहा है तो हम डिस्ट्रिक्ट लगा देते हैं। यहाँ पर कैटेगरी लगा रहा है तो हम कैटेगरी लगा देते हैं, कौन सी कैटेगरी में आ रहे हैं।
और यहाँ पर देख सकते हैं मैं जो कि जेंडर हमने पहले ही भर देते हैं तो यहाँ पर मांग नहीं रहे हैं। यहाँ देखिए नेशनलिटी, यहाँ पर आपको सिटीजन ऑफ इंडिया या फिर नेपाल के हैं कहीं पे है तो यहाँ पर ओके कर देना। और देखिए यहाँ पर आपको मैरिड स्टेटस बताना है, आप मैरिड हैं या अनमेरिड हैं, तो मैं यहाँ पर अनमेरिड कर देता हूँ। अगर आप मैरिड करते हैं तो यहाँ पर आपको जो कि आपके सभी ऑप्शंस भरने होंगे। अगले देखिए स्पेशल कैटेगरी, तो यहाँ पर देखिए आप कोई भी स्पेशल कैटेगरी है तो यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो नो कर दीजिए। और देख सकते हैं यहाँ पर आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं कि employ saving contact in the affairs state in service state temporary captain, यहाँ पर आपको नो कर देना है। और देखिए डिफेंस सर्विस पर्सनल, यहाँ पर आप डिफेंस सर्विस में रहते हैं तो यहाँ पर यस कर देना है, नहीं तो नो कर देना है। तो एक्स सर्विसमैन है तो यहाँ पर यस कर देना, नहीं तो नो कर देना है। तो आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट पर्सन, या आप अगर स्पोर्ट में आप हैं तो यहाँ पर आप यस कर दीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए। और आगे देखिए डेट ऑफ बर्थ एज, यहाँ पर हमने जो एज लगाई थी उसके मुताबिक यहाँ पर आपके पूरी एज काउंट कर ली गई है। और देखिए आपके अपॉइंटमेंट परफॉर्मेंस, यहाँ पर आपके परफॉर्मेंस मांग रहा है तो यहाँ पर आपका जो आपका परफॉर्मेंस करना है तो वहाँ पर आपके यहाँ पर जगह मांग रहा है कहाँ पर आप परफॉर्मेंस करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर पांच स्टेट भर लेता हूँ, यहाँ पर आपको पांच भरने होंगे। यहाँ पर देखिए एड्रेस डिटेल मांग रहा है तो यहाँ पर आपको एड्रेस डाल देना है, कौन सा आपका एड्रेस है वो पूरा एड्रेस आपको डाल देना है। मैंने यहाँ पर पूरा ही एड्रेस डाल दिया है। यहाँ पर आपके जो कि फ़ोन नंबर है वो पहले डाल दिए हैं, वो पढ़ रहे हैं, नहीं तो आप नो मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं। आगे देखिए यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर आ गए हैं, पहले वाला ईमेल आईडी आ गई है। यहाँ पर देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांग रहे हैं, तो देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी जो कि सेकेंडरी में क्या है, सीनियर सेकेंडरी और ग्रेजुएशन, ये तीनों ही आपको यहाँ पर डालना है। देखिए पहले आपको बोर्ड यूनिवर्सिटी जो भी है वहाँ इसका नाम डालना है। यहाँ पर आपको ईयर ऑफ पासिंग किस ईयर में आप पास की थी, और यहाँ पर ग्रेड यानी आपका कौन सा ग्रेड लगा था वो सभी फिलअप कर देना है। और देख सकते हैं प्रोसेस बेसिक कंप्यूटर ऑफ कम, यहाँ पर आपको देखिए यस किया हुआ है, आपको कंप्यूटर का बेसिक जानकारी होनी आवश्यक है। देखिए यहाँ पर अदर इन्फॉर्मेशन मांगे, do you have more than one spouse living, देखिए यहाँ पर आपको पूरी देखकर यहाँ पर यस नो भर लेना है। और देखिए डिक्लेरेशन यहाँ पर आपको बता रहे हैं आपका पूरे ही, जो कि आप इसे बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, बाद में ही इसमें आपको अप्लाई करना है। देखिए प्लेस आपके कहाँ से है उस जगह का डाल देनी है। यहाँ पर देखिए फोटोग्राफी सिग्नेचर, तो देखिए आपको जो कि फ़ोटो अपलोड करना है पासपोर्ट साइज़ का, जो कि साइज़ है तो दस के बी से पच्चीस के बी है, वो वहाँ पर आपको अपलोड कर देनी है। और देखिए सिग्नेचर है वो भी दस के बी से पच्चीस के बी जो कि जे पी जी फाइल में होना चाहिए, वो यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। और देखिए अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपके ये कैप्चा डाला हुआ है, यहाँ पर कैप्चा डाल देना है। और कैप्चा डालने के बाद आपके यहाँ पर सेव मेक पेमेंट पर ओके कर देना है। तो देखिए आपको ये सभी फिलअप करने के बाद ही सेव इस मेक पेमेंट पर ओके कर देना है। तो ये आपका पूरा ही फॉर्म सेव हो जाएगा। आप बहुत ही ध्यानपूर्वक इस फॉर्म को भरें जिससे कि आपको आगे कोई भी दिक्कत ना आए। तो फ्रेंड्स इतना करने के बाद आपको मेक पेमेंट करना होगा। तो देखिए पेमेंट आप नेट बैंकिंग से करते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं और किसी भी प्रकार से इसका चालान कटवा सकते हैं, जो कि मैं आपको बता दिया है। ओ बी सी के लिए सौ रुपये हैं, एस सी एस टी के वालों के लिए पच्चीस रुपये एप्लीकेशन फॉर्म है। और फ्रेंड्स उसके बाद है जो कि मेक पेमेंट के बाद आपको प्रिंट फॉर्म कर लेना है। देखिए आपको प्रिंट फॉर्म करना है, जो कि आपका करने के बाद ही फॉर्म प्रिंट होगा। तो फ्रेंड्स आप प्रिंट फॉर्म हो जाएगा तो आपका जो कि फॉर्म है जो कि सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा LDC की भर्ती के लिए। तो फ्रेंड्स ये पूरा प्रोसेस है। और फ्रेंड्स अगर आपको मेक पेमेंट का कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो हम इसका भी न्यू वीडियो बना देंगे, तो उसे देखकर आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। क्योंकि ये इस वीडियो में बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत लंबा चला जाएगा, इसलिए मैं आपको अगले वीडियो में पेमेंट का और प्रिंट फॉर्म का बताने वाला हूं। तो इस वीडियो के लिए आप हमारे Youtube Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक, दोस्तों में शेयर कर दें, जिससे कि आपके दोस्त भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें और एप्लीकेशन फॉर्म कर सकें।